अध्याय तीन, घातांक EXPONENT.
निधि, मयंक और रेशमी संख्याओं से जुड़ी पहेलियाँ पूछ रहे हैं।
दस हज़ार को एक लाख से गुणा करें तो कौन सी संख्या मिलेगी?
सौ करोड़ यानी एक अरब। इस संख्या में कितने शून्य होंगे?
नौ शून्य होंगे, क्योंकि दस हज़ार यानी दस का घात चार और एक लाख यानी दस का घात पाँच या दस का घात चार गुणा दस का घात पाँच बराबर दस का घात नौ। अब मेरी बारी। सात बॉक्स का एक डिब्बा है, हर छोटा बॉक्स दूसरे के अंदर है। पहले छोटे वाले में दो मोती है और हर अगले बॉक्स में उससे दुगनी मोती है, तो सातवें बॉक्स में कितनी होंगी? ये बहुत कठिन है, इसमें तुम्हें बहुत समय लगेगा।
क्यों? सात बॉक्स है और संख्या दुगनी हो रही है। इसका मतलब कि दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो, यानी दो का घात सात बराबर एक सौ अट्ठाईस होगी।
पर यह भी पता करो कि कुल कितने मोती हैं।
करके देखें। पहला, शतरंज के एक खाने में चावल के चार दाने हैं, दूसरे में उसके चार गुने, तीसरे में दूसरे के चार गुने चावल हो जाते हैं। तो बताओ चौथे में कितने दाने हैं? इसे घातांक रूप में लिखिए। दूसरा, हल कीजिए। पहला, तीन की घात पाँच गुणित तीन की घात सात। दूसरा, सत्रह गुणित सत्रह गुणित सत्रह गुणित सत्रह। तीसरा, पाँच गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन। चौथा, दो बटे तीन पूरे की घात तीन गुणित दो बटे तीन पूरे की घात पाँच। पांचवा, दो बटे पाँच गुणित दो बटे पाँच गुणित दो बटे पाँच। तीसरा, सूर्य से पृथ्वी की दूरी लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर है। इसे दस के घातांक के रूप में लिखिए। घातांक के नियम, लॉज ऑफ EXPONENT. यदि a एक वास्तविक संख्या व m n पूर्णांक संख्या है तो पहला, गुणा का नियम, a की घात m गुणित a की घात n बराबर a की घात m धन n। दूसरा, भाग का नियम, a की घात m बटे a की घात n बराबर a की घात m ऋण n, जहां a शून्य के बराबर नहीं है।
तीसरा, घातों की घात का नियम। A की घात m पूरे की घात n बराबर a की घात m गुणित n। चौथा, a गुणित b पूरे की घात m बराबर a की घात m गुणित b की घात m। पांचवा, a बटे b पूरे की घात m बराबर a की घात m बटे b की घात m। छठवां, a की घात शून्य का अर्थ a की घात m बटे a की घात n बराबर a की घात m ऋण n, जहां a शून्य के बराबर नहीं है। यदि m बराबर n हो तो a की घात m बटे a की घात m बराबर a की घात m ऋण m, एक बराबर a की घात शून्य, अतः a की घात शून्य बराबर एक। सातवां, a की घात m बराबर एक बटे a की घात ऋण m या a की घात ऋण m बराबर एक बटे a की घात m।